OnePlus Nord CE2 Lite। आप बनाना क्या चाह रहे हो और बना क्या रहे हो, कुछ भी समझ नहीं आ रहा OnePlus की तरफ से, क्योंकि OnePlus यहाँ पे लेके आ चुका है एक और नया मॉडल जिसका नाम है OnePlus Nord CE2 Lite 5G। यानी कि इतना बड़ा नाम, इतना बड़ा नाम है कि आप इसके ऊपर एक पूरा एसे लिख सकते हैं। तो गाइज यहाँ पे फाइनली लॉन्च हो चुका है OnePlus की तरफ से OnePlus Nord CE2 Lite। और ये Nord CE2 के बाद उसी का एक छोटा वेरिएंट है जिसे कंपनी ने Nord CE2 Lite के नाम से निकाल दिया है। और ये फोन भी होने वाला है 5G। तो किस प्राइस सेगमेंट में आना है और कौन सी कंपनी का इसके कॉम्पिटिशन वाला है, सारा कुछ बात करेंगे आज की वीडियो में। और गाइस अगर आप लोग फर्स्ट टाइम चैनल के ऊपर हैं तो जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब बटन नीचे आ रहा है उसे जल्दी जाके प्रेस कर दें ताकि आपको ग्रे हो सके और आप लोग हमारी प्यारी सी टेक फैमिली का मेंबर बन सकें। और गाइस साथ ही साथ बात करेंगे सरप्राइज गिवअवे की। वीडियो होने वाली है बहुत ही इंटरेस्टिंग। और गाइस 10K subscriber vlog video जिसमें हमने 10x giveaway करने हैं, उस वीडियो में हो चुके हैं 5000 व्यूज Cross, तो यानी 5000 व्यूज और हमें चाहिए। उसके बाद हम अनाउंस करने वाले हैं 10x giveaway। तो यार अगर आप लोग फर्स्ट टाइम चैनल के ऊपर आए तो जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, कभी सरप्राइज गिवअवे आप लोगों से मिस हो जाए। So what's up guys, my name is Neyush and you are watching Tech with Neyush. Let's start the video. तो गाइस ये जो वेरिएंट है ये eight G B one twenty eight G B वाला वेरिएंट है। ब्लू कलर का ये जो मेरे पास आया है वेरिएंट, इसे एक बार फटाफट से ओपन करते हैं आप लोगों के लिए और उसके बाद देखते हैं कि इस फोन में आपको क्या कुछ मिल जाता है। तो यहाँ पे OnePlus का बॉक्स जो है ओपन हो चुका है और यहाँ पे आपको मिल जाता है OnePlus का फ़ोन। ये OnePlus phone Nord CE2 Lite और इसे एक बार ओपन करते हैं और यहाँ पे आपको मिल जाता है एक ट्रांसपेरेंट केस कवर, आप लोग देख सकते हो। और इसके बाद इसमें क्या मिलता है, अरे निकल जा बाहर, डब्बा ही खाली कर देते हैं। तो गाइस फाइनली आपको यहाँ पे मिल जाती हैं दो चीज़ें। एक आपको मिलता है यहाँ पे अडॉप्टर, यहाँ पे रेड कलर में आपको USB type C cable देखने को मिल जाती है, रेड रेड मैचिंग हो गया है। चार्जर आपको यहाँ पे 33 वोल्ट का सुपर वूक मिल जाता है। मतलब कुछ समझ नहीं आता, कभी ये रैप कर देते हैं, कभी ये सुपर वूक कर देते हैं। ओप्पो के चार्जर बच गए थे तो अब OnePlus के अंदर डाल दिए। और यहाँ पे OnePlus Nord CE2 Lite के अंदर वही आपको ओप्पो का 33 वोल्ट का चार्जर देखने को मिल जाता है, जो आपको रियलमी में देखने के लिए मिल जाता है। वही आपको ओप्पो के A96, 76 सब में वही चार्जर आता है जो आपको इसमें भी दे दिया है। इसे एक बार साइड में करते हैं सबको। और ये है आपका OnePlus का Nord CE2 Lite, बिल्कुल ही डिफरेंट कलर है, अच्छा लगता है ब्लू कलर। और, और आप लोगों ने नोटिस किया है कि इसके डिज़ाइन में हल्का सा ऊपर से आपको मैटी टेक्सचर भी दिए गए हैं। कुछ सिनेमेटिक शॉट है गाइज, आप लोग एंजॉय करो। और इतना हम फ़ोन को करते हैं ऑन और देखते हैं इस फ़ोन के अंदर क्या कुछ आपको मिल जाता है।
गाइस फ़ोन आपका फाइनली ऑन हो चुका है। फटाफट से एक बार सेटअप करते हैं और आगे बढ़ते हैं, फ़ोन के बारे में देखते हैं कि आपको क्या कुछ मिल जाता है। तो डिस्प्ले में आपको यहाँ पे मिलती है 6.59 इंच की आईपीएस डिस्प्ले जो कि आती है आपकी 120 हर्ट्ज के साथ, और यहाँ पे फुल एचडी रेजोल्यूशन के साथ ये डिस्प्ले आती है। और यहाँ पे आपको OnePlus ने अब अंडर 20,000 में ये फ़ोन प्रोवाइड किया है। तो यहाँ पे एमोलेड डिस्प्ले को छोड़ के OnePlus ने यूज़ किया आईपीएस डिस्प्ले। यहाँ पे 120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को दिया है, बट फिर भी यार मैं कहूँगा कि यहाँ पे आप अपने ब्रांड के नाम को थोड़ा डाउन ना करके यहाँ पे एमोलेड डिस्प्ले देते तो ज़्यादा बेटर होता। हालांकि जो डिस्प्ले की ब्राइटनेस है वो काफ़ी अच्छी है, देखने के लिए बहुत ही बढ़िया है। आपको यहाँ पे 120 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाती है जो कि बहुत ही अच्छी बात है। बट यहाँ पे जो OnePlus है वो अपनी बेटर क्वालिटी के लिए जाना जाता है। और यहाँ पे मुझे लगता था कि अगर आप लोग जो OnePlus का जो ब्रांड नेम है वो बहुत ही ज़्यादा अबव लेवल में बन चुका है, काफी वेज में ये जो सैमसंग को बीट भी करता है, तो यार उस नेम को आप लोगों को खराब नहीं करना चाहिए था। और यहाँ पे आपको जो डिस्प्ले है वो एमोलेड ही देनी चाहिए थी। चलो फिलहाल OnePlus ने आपको यहाँ पे 20,000 के अंडर जो फोन प्रोवाइड किया है, तो यहाँ पे जो OnePlus है वो आईपीएस डिस्प्ले ही दे सकता था। और यहाँ पे आपको परफॉर्मेंस भी मिल जाता है स्नैपड्रैगन 695, यानी कि ये फोन होने वाला है आपका 5G phone. और यहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन का 695 प्रोसेसर देखने के लिए मिल जाता है जो कि वर्किंग करता है आपका 6 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के साथ। और अगर वही बात करते हैं इस फोन में जीपीयू की, और जीपीयू में आपको यहाँ पे मिल जाता है एड्रेनो 619, यानी कि आपको यहाँ पे 695 प्रोसेसर के साथ एड्रेनो 619 जीपीयू भी देखने के लिए मिल जाता है। वहीं पर अगर मैं बात करता हूँ तो यार ये जो परफॉर्मेंस में आपको यहाँ पे जो ये फोन है ये बहुत अच्छी परफॉर्मेंस देने वाला है, 6 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी वर्किंग करने वाला है। और वहीं पे आपको यहाँ पे एट जीबी रैम और one twenty eight GB variant देखने को मिल जाता है जो मेरे हाथ में है इस टाइम, जो कि आता है आपका इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में। उसके अलावा गाइस आपको यहाँ पे एक और वेरिएंट देखने को मिल जाता है, वो आपका आता है सिक्स जीबी रैम और one twenty eight GB memory के साथ, जो कि आता है आपका उन्नीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस में। यानी कि आपको अंडर ट्वेंटी थाउजेंड यहाँ पे OnePlus का फोन मिल जाता है, जो कि पहली बार है कि OnePlus ने इतने कम प्राइस में अपना फोन जो है वो मार्केट में लॉन्च किया है। ऑफलाइन और ऑनलाइन सेम इसके प्राइस आपको देखने को मिल जाएंगे। दोनों ही जगह आपको यहाँ पे SBI के क्रेडिट कार्ड के थ्रू फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का डिस्काउंट भी देखने के लिए मिल जाएगा। उसके अलावा गाइस अगर बात करता हूँ तो यहाँ पे आपको रैम एक्सपेंशन का फीचर मिल जाता है। आपको यहाँ पे two G B RAM, three G B RAM plus five G B RAM जो है रैम एक्सपेंशन का फीचर मिल जाता है। यानी कि आपका जो मॉडल है वो six G B RAM plus five G B यानी इलेवन जी बी रैम होने वाला है। और वहीं पे जो ये वेरिएंट है मेरे पास एट जी बी वाला है, ये आपका eight G B plus five G B यानी कि थर्टीन जी बी रैम होने वाला है। और यहाँ पे आपको जो एंड्रॉइड वर्जन मिलता है, यानी कि आपको यहाँ पे एंड्रॉइड वर्जन ट्वेल्व मिल जाता है, बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है एंड्रॉइड के अंदर। और यहाँ पे आपको मिलती है OnePlus की कस्टम यूआई ऑक्सीजन 12.1। हालांकि ये थोड़ी सी कलर ओएस से ही मिलती जुलती है, बट यहाँ पे आपको ऑक्सीजन 12.1 देखने के लिए मिल जाती है। और यहाँ पे आपको जो मेन कैमरा मिल जाता है वो मिल जाता है आपको 64 मेगापिक्सल का, जिसकी एफ वैल्यू होने वाली है आपकी 1.7। उसके अलावा गाइस आपको यहाँ पे टू टू मेगापिक्सल के दो कैमरे और देखने को मिल जाते हैं। एक आपको मिलता है माइक्रो कैमरा, दूसरा मिलता है आपको यहाँ पे डेप्थ कैमरा। दोनों ही जो कैमरे हैं टू टू मेगापिक्सल के, इनकी एफ वैल्यू होने वाली है 2.4। और यहीं अगर हम बात करते हैं फ्रंट कैमरा की, तो और वहीं आपको फ्रंट कैमरे में 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा देखने के लिए मिल जाता है। फ्रंट और बैक दोनों कैमरों से जो है वो फुल एचडी वीडियो रिकॉर्डिंग का सपोर्ट ही मिलता है आपको। यहाँ पे 4K video recording का सपोर्ट आपको देखने के लिए नहीं मिलता, क्योंकि गाइस मैं आपको क्लियरली बता देता हूँ कि जो स्नैपड्रैगन 695 है ये आपका 4K video recording का सपोर्ट नहीं करता फिलहाल। बाईस के फ़ोन में आपको 4K video recording तो मिलनी चाहिए थी OnePlus की तरफ से, क्योंकि यार OnePlus एक बहुत बड़ा ब्रांड है, तो ब्रांड नेम कहीं ना कहीं मैटर करता है। तो यहाँ पे मेरे को लगता है कि OnePlus को चाहे प्रोसेसर 900 देना चाहिए था MediaTek का, जो Nord CE2 के अंदर 920 नहीं दे रहे, वहाँ भी 900 दे रहे हैं, तो एटलीस्ट यहाँ पे आप डिस्प्ले भी AMOLED नहीं दे रहे तो एटलीस्ट प्रोसेसर तो आपको 900 देना चाहिए था। फिर भी यहाँ पे आपको 695 देखने के लिए मिल जाता है, परफॉर्मेंस ऑलमोस्ट सेम है, बट आप यहाँ पे 4K video recording नहीं कर सकते बैक कैमरे या फ्रंट कैमरे दोनों से ही। और एट the end guys बात कर लेते हैं इस फोन के अंदर यूज होने वाली बैटरी की। तो यहाँ पे आपको मिल जाती है 5000 mAh की बैटरी, जो कि आती है आपकी 33 वोल्ट के फास्ट चार्जर के साथ। तो यहाँ पे आपको 5000 mAh की बैटरी जो है वो बहुत अच्छी बात है कि आपको बड़ी बैटरी देखने के लिए मिल जाती है। तो एट the end guys अगर मैं बात करता हूँ खुद के ओपिनियन की, तो गाइज यहाँ पे फोन ओवरऑल अच्छा है, ठीक है, OnePlus का आपको ब्रांड नेम यहाँ पे मिल रहा है, बट मुझे ये लगता है कि कहीं ना कहीं OnePlus को यहाँ पे आपको AMOLED display देनी चाहिए थी अगर आपको 695 प्रोसेसर देना है। अगर आपको IPS display दी है यहाँ पे तो एटलीस्ट प्रोसेसर आपको डायमेंसिटी 900 देना चाहिए था यहाँ पे। तो कहीं ना कहीं मुझे ये फ़ोन थोड़ा सा वैल्यू फॉर मनी नहीं लगा, क्योंकि 22,000 में अगर आप लोग ये फ़ोन परचेस कर रहे हैं तो यार मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप OnePlus का ही Nord CE2 जो है वो लें लाइट की बजाय, क्योंकि आपको वहाँ पे जो है 90 हर्ट्ज़ की रिफ्रेश रेट मिलती है, प्लस आपको वहाँ पे AMOLED display मिलती है, और सबसे बड़ी बात आपको वहाँ पे इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको फिंगरप्रिंट भी साइड में मिलता है। प्लस इस फ़ोन के मुकाबले उस फ़ोन के अंदर जो लुक है, क्वालिटी है, प्रीमियमनेस है, वो कहीं ना कहीं ज़्यादा लगती है, और वो OnePlus के ब्रांड के अकॉर्डिंग सही भी लगता है कि यार वो फ़ोन जो है आपका वो OnePlus ब्रांड को रिप्रेजेंट करता है कि यार OnePlus एक ब्रांड है और उसके फ़ोन के अंदर वो चीज़ फील होनी चाहिए कि यार वो OnePlus है। तो ये चीज़ मेरे ख्याल से आप लोगों को देखनी चाहिए। तो मेरे ख्याल से जो मुझे चीज़ अच्छी लगी कि मैं आप लोगों को ये चीज़ क्लियरली बता सकूं कि यार OnePlus Nord CE2 Lite के बजाय आप oneplus nord CE 2 की तरफ जाएं, क्योंकि वो मच बेटर डील है। आप लोग सिर्फ 3000 के पीछे एक AMOLED display plus 65 volt का फास्ट चार्जर, उसके अलावा बेटर प्रोसेसर डायमेंसिटी 900 और 4K video recording, ये चार ऑप्शन बिल्कुल भी ना छोड़े। तो मेरे अकॉर्डिंग तो यार आप लोगों को OnePlus Nord CE2 Lite की बजाय oneplus nord CE 2 लेना चाहिए। सो गाइस आप लोग नीचे कमेंट करके बताओ कि आप लोगों का जो बजट है अगर वो 22-23 की रेंज में है तो आप लोग कौन सा फ़ोन परचेस करोगे, OnePlus Nord CE 2 या OnePlus Nord CE 2 Lite 5G phone. तो आप लोग नीचे कमेंट करके जरूर बताओ कि मुझे आप लोग इन दोनों में से कौन सा फ़ोन परचेज करोगे। तो गाइज एट the end अब बात कर लेते हैं सरप्राइज गिव अवे के बारे में। तो गाइज यहाँ पे होने वाले हैं एक नहीं दो दो सरप्राइज गिव अवे आप लोगों के लिए। तो गाइज फर्स्ट सरप्राइज गिव अवे मैं आप लोगों को बता देता हूँ, जैसे ही हमारी ये वीडियो है वो Cross कर जाएगी 1500 व्यूज, तो आप लोगों में से किसी एक लख के सब्सक्राइबर को मिलने वाला है मेरी तरफ से एक सरप्राइज गिफ्ट। तो ये सरप्राइज गिव अवे होने वाला है विदाउट एनी कंडीशन। उसके अलावा गाइस हम लोगों का जो सेकंड सरप्राइज गिव होने वाला है वो होने वाला है आप लोगों के लिए OnePlus Nord CE2 Lite 5G के, यानी कि मैं करने वाला हूँ गिव अवे इस फोन का आप लोगों के लिए। तो जैसे ही गाइस हमारे Cross हो जाते हैं 17,000 सब्सक्राइबर, तो आप लोगों में से किसी एक लाख के सब्सक्राइबर को मिलने वाला है मेरी तरफ से OnePlus Nord CE2 Lite 5G, but guys in a specific time. तो गाइस फटाफट जल्दी जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया। और गाइस अगेन मैं आप लोगों को एक चीज़ बता देता हूँ कि गाइस आप लोग ग्लीम लिंक के थ्रू ही अपनी एंट्री को रजिस्टर किया करो। अगर आप लोगों ने ग्लीम लिंक के ऊपर एंट्री नहीं की है तो आप लोग गिव में पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे। प्लस आप लोगों को करना होता है एक छोटा सा कमेंट वीडियो के ऊपर। तो गाइज अभी तक आप लोगों ने टेन के सब्सक्राइबर वाली व्लॉग वीडियो के ऊपर कमेंट नहीं किया तो जल्दी जाके कमेंट कर दो, और ग्लीम लिंक में एंट्री नहीं करी तो जल्दी जाके कर दो। और इस वीडियो के ऊपर भी आप लोग कमेंट करना और ग्लीम लिंक के ऊपर एंट्री करना कि आप लोग जो है गाइज गिव में पार्टिसिपेट कर सको। तो गाइज गिव में पार्टिसिपेट करने के लिए छोटे से क्वेश्चन का आपको आंसर देना है। तो गाइज क्वेश्चन यही है कि आप लोगों को ये बताना है कि कौन से तीन ऐसे मेजर अपडेट हैं जो आपको OnePlus Nord CE2 के अंदर देखने के लिए मिलते हैं और OnePlus Nord CE2 Lite के अंदर देखने के लिए नहीं मिलते। गाइस ये चीज़ ध्यान रखना कि वो फीचर ऐसे हैं जो OnePlus Nord CE2 में मिलते हैं but OnePlus Nord CE2 Lite के अंदर देखने के लिए आपको नहीं मिलते। सो गाइस अगर आप लोगों ने वीडियो देखी है तो आपको ईजिली जो है इस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। अगर नहीं देखे तो जल्दी जाके देखो और अपने क्वेश्चन के जो आंसर है वो ग्लीम लिंक के ऊपर पुट कर दो। तो ठीक है गाइज, होप सो आप लोगों ने वीडियो एंजॉय करा। अगर एंजॉय किया है तो अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर कर दो ताकि उन तक भी जो है Nord CE2 Lite की जो इन्फॉर्मेशन है वो पहुंच सके। और अगर वो इस फोन को परचेस करने का सोच रहे हैं तो एक बार वो रुकें और OnePlus Nord CE2 की तरफ जाएं, एक value for money product purchase करें और अपने पैसों को एक वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट के ऊपर ही यूज़ करें। सो होप सो गाइज आप लोगों ने वीडियो को एंजॉय किया। अगर एंजॉय किया है तो यार फटाफट जल्दी आके वीडियो को लाइक कर दो, कमेंट कर दो, शेयर जरूर करना अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ। तो ठीक है गाइज, मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तो गुड बाय।